नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth First. दोस्तों, काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स से क्वेश्चन आते रहते थे कि सर आप कैसे valueinvesting करते हैं, कैसे आप एक सेकंड में बता देते हैं कि इस स्टॉक की वैल्यू क्या है, किस प्राइस पे ख़रीदना है। दोस्तों ये पूरा सीक्रेट आपको आज पता चलने वाला है। ये वीडियो उन लोगों को भी देखना है जो बिगिनर्स हैं और वो लोग जो प्रो इन्वेस्टर्स हैं, जो कई सालों से इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। दोस्तों ये वीडियो आप लोग भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं मिस करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में जो लर्निंग्स है दोस्तों, उससे आपके पूरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। भाई स्टॉक को आपको खरीदना कब है और कौन से स्टॉक को खरीदना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और उसके बगल में लिखा होता है ऑल, उसको अगर प्रेस करेंगे तभी आपको इस प्रकार के अच्छे एजुकेशनल वीडियोस रेगुलर बेसिस से मिल पाएंगे। अदरवाइज आप you know you will be like those 95% of those investors जिनको कि पता ही नहीं है वो स्टॉक मार्केट में आए किस लिए हैं। सो intrinsic value के बारे में बात करने से पहले सब लोग सम-, पहले तो ये समझ लेते हैं भाई valueinvesting होता क्या है। valueinvesting होती है सिर्फ दो चीज़ें। पहली चीज़, आप जिस प्राइस पे स्टॉक को ले रहे हो वो उसके इनहेरेंट वैल्यू से कम होना चाहिए, मतलब उसकी जो छुपी हुई वैल्यू है उस स्टॉक की, उससे कम प्राइस में लोगे आप, उसे ही valueinvesting कहते हैं। इसे हमारे जो गुरु हैं वॉरेन बफे इसको बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, नंबर वन। नंबर टू, स्टॉक को सही टाइम पे बाय नहीं करोगे, आईआरसीटीसी को 2000 पे बाय करोगे तो उसके बाद तो कोरोना वायरस के इशू के चक्कर में तो 1700 पहुंचेगा ही। तो दोस्तों उसको सही प्राइस पे अगर आप बाय करोगे तो आपको बढ़िया बेनिफिट मिलेंगे, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। तो ध्यान देने वाली बात है कि valueinvesting के लिए good price and right time. अब सही प्राइस सही intrinsic value को पता कैसे करें, आइए सीखते हैं। तो भाई valueinvesting करने के लिए हमें चाहिए, हमें चाहिए उसका इनहेरेंट वैल्यू, हमें चाहिए उसकी intrinsic value. Intrinsic value को पता करने का तरीका काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। मैं आप पूछते हैं कि मैं सर आप कैसे एक सेकंड में बता देते हो कि इसको स्टॉक को इतने प्राइस पे खरीदो, वो मैं इसलिए बता देता हूँ क्योंकि मैंने सारी की सारी मैथ्स होमवर्क करके अपने पास रखा हुआ डेटाबेस में। जैसे ही आप कोई क्वेश्चन पूछते हो मैं ठक से डेटाबेस में उसको सर्च करता हूँ और उसका रिजल्ट आपको बता देता हूँ कि भाई इस स्टॉक को इस प्राइस पे खरीदो, और वही जब प्राइस आता है उसके बाद अगले दिन से स्टॉक ऊपर। तो दोस्तों ये मैंने होमवर्क कर रखा है। अब आप कैसे इसका होमवर्क करें उसको जानने के लिए दोस्तों आपको रिसर्च करनी पड़ेगी थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं, मैं ज़्यादा करता हूँ। आप टॉप 5 जो मैं तरीके बताऊंगा आप सिर्फ उसको अप्लाई करो, आप intrinsic value के मास्टर बन जाओगे। लेकिन ध्यान देने वाली बात क्या है, आपको कंपनी के बिजनेस को थोड़ा सा देखना पड़ेगा, कंपनी के एक्सपेंशन प्लान को ध्यान में रखना पड़ेगा, और जो वो 5 चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूं उनको आप दिमाग में रखोगे तो दोस्तों आप intrinsic value के मास्टर बन जाओगे।
तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो है return on equity. Return on equity ज़्यादा होना चाहिए। अब रिटर्न ऑन इक्विटी होता क्या है? रिटर्न ऑन इक्विटी होता है annualised net income to share holder equity, मतलब शेयर होल्डर्स के पास जितनी भी इक्विटी है उस पर आपकी नेट एनुअल इनकम कितनी आ रही है। तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे ये तो बड़ा कॉम्प्लेक्स है, कोई कॉम्प्लेक्स नहीं है। आर ओ ई आप गूगल पे सर्च करो, आपको इंपॉर्टेंट अच्छी कंपनीज के आर ओ ई ठक से निकाल के बता देगा। तो दोस्तों आपको बताना है आपकी फेवरेट कंपनी के आर ओ ई, और आपको मुझे बताना है कि आपके जो फेवरेट कंपनी है, मेरी तो भाई फेवरेट कंपनी HDFC bank है, तो आपको बताना है HDFC bank का आज की डेट पे आरओई क्या है। कमेंट सेक्शन में बताना भाई, होमवर्क नहीं करोगे कभी कुछ सीख नहीं पाओगे, तो होमवर्क करो। आरओई कैसे पता करते हैं उसको कमेंट सेक्शन में लिख करके बताओ मुझे, दिस इज योर होमवर्क. अब आरओई होता क्या है? आरओई होता है भाई कि use of investment to generate earning, मतलब जो भी शेयर होल्डर ने पैसा लगाया है, जो भी शेयर होल्डर्स ने स्टॉक्स को खरीद करके उस कंपनी के लिए पैसा दिया है, उस कंपनी ने उस अमाउंट को कितना अच्छे से यूज़ करके अर्निंग्स जनरेट करी हैं। सो दोस्तों इसके लिए आपको ज़्यादा मैथ्स करने की जरूरत नहीं है, सीधे गूगल पर डालो आरओई और आरओई आपको उस कंपनी का पता चल जाएगा। अब आरओई होती कितनी कितनी है भाई, अगर 17 से 20% तक आरओई है वो कंपनी बहुत अच्छी है मेरे हिसाब से दोस्तों, उस कंपनी को आप ले सकते हो। अगर 20 से 25% है तो वो कंपनी बिल्कुल चुनिंदा कंपनी है, आपकी वॉच लिस्ट पे होनी चाहिए। और अगर 25% से ऊपर है और अभी तक आपने उसमें इन्वेस्ट नहीं किया है तो आप बहुत कुछ लूज कर रहे हैं। तो दोस्तों 25% and above is bang on. अब आता है भाई खराब क्या है, मेरा मानना है दोस्तों कि 15% से नीचे जो कंपनी अगर आपको दे रही है तो वो कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने से फ़ायदा नहीं है। उसका रीज़न क्या है भाई, 8-10% तो आजकल आपको you know जिस बॉन्ड वॉन्ड दे देते हैं, 15% तो म्यूचुअल फंड दे देते हैं। तो अगर आपको पैसा बनाना है स्टॉक मार्केट में तो मेरे हिसाब से दोस्तों minimum benchmark has to be 17%, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरे पैरामीटर के बारे में बात करें दोस्तों, उससे पहले एक चीज़ जान लेते हैं भाई, प्राइस को कौन ड्राइव करता है? प्राइस को ड्राइव करता है डिमांड और सप्लाई। जिस भी स्टॉक की डिमांड ज़्यादा होगी, सप्लाई कम होगी, वो स्टॉक ऊपर जाएगा। और जिस स्टॉक की सप्लाई ज़्यादा होगी, मतलब मार्केट में स्टॉक ज़्यादा घूम रहे हैं और डिमांड है नहीं, तो वो स्टॉक नीचे जाएगा। फॉर एग्जाम्पल भी लेटेस्ट IRCTC के बारे में बात कर लेते हैं, 85% उसके शेयर प्रमोटर के पास हैं, सिर्फ 15% इक्विटी है मार्केट में। अब 15% के लिए डिमांड भाग रही है, क्वार्टर रिजल्ट अच्छे आ गए, हर आदमी को स्टॉक चाहिए, तो डिमांड ज़्यादा हो गया, सप्लाई है ही नहीं, क्योंकि 85% तो प्रमोटर ने ले रखा है, 85 का मतलब 86-87 हो सकता है, ऑफ द कफ मेरे को 85% याद है।
तो ये डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है तो प्राइस ऊपर जाएगा, और सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है तो स्टॉक नीचे जाएगा। अब आप कहेंगे डिमांड सप्लाई कैसे इन्फ्लुएंस होती है? डिमांड सप्लाई इन्फ्लुएंस होती है रिएक्शन से। मतलब अगर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे आ गए, बहुत अच्छा रिएक्शन हो गया मार्केट में, डिमांड बढ़ गई, और वहीं क्वार्टर रिजल्ट खराब आ गया, कोई बैड न्यूज़ आ गई, तो क्या होगा? रिएक्शन तो होगा लेकिन निगेटिव, तो सप्लाई बढ़ेगी और प्राइस ड्रैग हो जाएगा। अब रिएक्शन क्यों होते हैं? क्वार्टर रिजल्ट के कारण हो सकते हैं। भाई कुछ स्टॉक हैं जो गर्मियों में ऊपर भागते हैं, वोल्टास, एसी वाले स्टॉक। कुछ हैं जो दीपावली में आगे भागते हैं, फेस्टिवल सीजन में आगे भागते हैं, शादी के समय में आगे भागते हैं, टाइटन, इस प्रकार के शेयर उस समय ऊपर भागते हैं। और जब उनका मौसम खत्म हो जाता है सर्दियों के टाइम पे, वोल्टास डाउन। इसी प्रकार के कुछ स्टॉक्स हैं दोस्तों। और मार्केट करेक्शन जब होती है तब तो भाई रिएक्शन होता ही होता है। कोरोना वायरस के इशू के चक्कर में आप देख ही रहे हैं कि क्या मचा हुआ है। तो भाई अगर मार्केट पूरी करेक्ट होगी तो भी रिएक्शन आएगा, ओवर रिएक्शन आएगा, फियर और ग्रीड आएगी, फियर बढ़ जाएगा तो भाई सप्लाई बढ़ जाएगी तो स्टॉक करेक्ट होंगे। दूसरी चीज़, अगर बैड न्यूज़ आ गई, भाई सीईओ रिजाइन कर रहे हैं, एकदम से कुछ छोटे मोटी न्यूज़ आ गई, भाई इनकम टैक्स की रेट बढ़ गई, तो इस प्रकार की जो बैड न्यूज़ है उससे भी अफवाहें भी होती हैं दोस्तों स्टॉक प्राइस को डाउन करने के लिए। उस प्रकार की बैड न्यूज़ भी गंदे रिएक्शन लाती हैं और प्राइस इन्फ्लुएंस होता है। अब प्राइस के बारे में आप जान चुके हैं। अब हम लोग बात करते हैं भाई दूसरा जो फैक्टर है वो है intrinsic value जानने के लिए price to earning ratio. Price to earning ratio क्या होता है? जो इस समय स्टॉक का प्राइस है और जो उसकी लेटेस्ट अर्निंग है उसका रेशियो, मतलब एक रुपए अर्न करने के लिए आप उस कंपनी के स्टॉक के लिए कितना प्राइस देने को तैयार हैं। फॉर एग्जांपल कोई स्टॉक है, फॉर एग्जांपल अगर हम ले लेते हैं HDFC bank और उसकी 26 की पी है, इसका मतलब क्या है कि एक रुपए अर्न करने के लिए आप एज अ शेयर होल्डर छब्बीस रुपए देने के लिए तैयार हैं। और अगर स्टॉक प्राइस उसका अट्ठारह सौ रुपये है तो डिवाइडेड बाय 26 कर देंगे तो ये आ जाएगा आपका उसकी जो अर्निंग पर शेयर है। तो दोस्तों ये होता है भाई सिंपल कैलकुलेशन। पता कैसे करते हैं? स्ट्रेट अवे गूगल पे सर्च करना है HDFC bank, ठक से आ जाएगा। या फिर दूसरा तरीका क्या है, सीधे एनएसई की वेबसाइट पे जाओ और एनएसई की वेबसाइट पे जाकर के सीधे आप सर्च करो कि प्राइस HDFC bank और HDFC bank की जो करंट पी है आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बतानी है। सारा चीज़ें मैं HDFC bank के इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि आपका होमवर्क आसान रहे। अगर होमवर्क नहीं करोगे सीख नहीं पाओगे दोस्तों। आप सिर्फ वीडियो देख करके एक कान से सुनो एक कान से निकाल दोगे, कभी इन्वेस्टर नहीं बन पाओगे। तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि HDFC bank का प्राइस टू अर्निंग रेशियो क्या है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो मेरे जैसे लोगों के लिए है कि फॉरवर्ड पी क्या है, मतलब आगे आने वाले समय में साल दो साल में उसकी क्या फॉरवर्ड पी होगी दोस्तों। तो ये मेरे जैसे लोगों का काम है, लेकिन इसको आप अवॉइड कर सकते हो आप, लेकिन करंट पी तो पता रखो, नंबर ये तो होगी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। दूसरी मिस्टेक क्या करते हैं लोग, मिस्टेक करते हैं HDFC bank की पी को वो टाटा स्टील से को जोड़ रहे हो, टाटा स्टील से कंपेयर कर रहे हो। भाई HDFC bank bank है तो, और पहली बात HDFC bank को SBI bank से कंपेयर कर रहे हो, SBI है PSU bank, HDFC bank है प्राइवेट बैंक, तो उसके पीयर से ही कंपेयर करना है क्योंकि वो लोग एक फील्ड में काम कर रहे हैं। तो ये मिस्टेक आपको नहीं करनी है जब आप प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकाल रहे हो।
अब दूसरी चीज़ आती है जो तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट जानने वाला है वो है price to book ratio. Price to book ratio आप लोगों को लगता होगा भाई ये तो सिंपल एक पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है। इसका मतलब क्या होता है, share price divided by equity per share, उस शेयर की कितनी इक्विटी मार्केट में घूम रही है और उसका प्राइस क्या है, उसको जब आप डिवाइड करते हो तो निकलता है प्राइस टू बुक। इसका मतलब क्या है, अगर एक से कम आ रहा है प्राइस टू बुक रेशियो, इसका मतलब क्या है, प्राइस कम है, एसेट की वैल्यू ज़्यादा है, तो भाई ये तो अच्छी चीज़ है। अगर वन है, वन से कम है तो प्राइस कम है और एसेट बढ़िया है, और अगर ऊपर है इससे अबव वन है तो इसका मतलब क्या है, प्राइस ज़्यादा है और एसेट कम है, मतलब प्राइस महंगा है, ओवर वैल्यूड है। इसका मतलब आपको समझ में आ गया प्राइस टू बुक रेशियो का मतलब क्या है। अब इसमें भी आपको गलती नहीं करनी है कि प्राइस टू बुक रेशियो में आपको कंपैरिजन करना है सिर्फ पीयर्स में, किसी और एचडीएफसी बैंक का बाटा के साथ कंपेयर मत करने लगना। तो आप मुझे बताना है एचडीएफसी बैंक का प्राइस टू बुक रेशियो क्या है, you have to tell me. NSE की वेबसाइट में जाओ, एनएसई की वेबसाइट में सर्च करो, मुझे बताओ प्राइस टू बुक रेशियो क्या है एचडीएफसी बैंक का। अब हम लोग बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर की, जो है डेट टू इक्विटी रेशियो। अब डेट टू इक्विटी रेशियो क्या है भाई, कितना उस कंपनी के ऊपर डेट है डिवाइडेड बाय कितनी इक्विटी उसकी शेयर होल्डर की मार्केट में एग्जिस्टिंग है, इसे कहते हैं डेट टू इक्विटी रेशियो। अब इसमें प्रेफरेबल क्या है भाई, प्रेफरेबल ये है कि कंपनी के ऊपर डेट ही ना हो, डेट फ्री कंपनी हो, मेरे को तो वो पसंद है। लेकिन अगर फिर भी अगर आप कहते हैं भाई कंपनी एक्सपेंशन प्लान में लगी हुई है, कंपनी के ऊपर डेट है, तो भाई कंपनी अगर एक्सपेंशन प्लान में लगी हुई है, बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत अच्छी उसकी आरओई है, बहुत अच्छे उसके रिजल्ट आ रहे हैं, तो कम से कम पॉइंट फाइव से तो नीचे ही होनी चाहिए। और दिक्कत कब है, अगर वो एक रु-, एक से ऊपर है, अगर एक से ऊपर है दोस्तों तो उसके ऊपर हैवी डेट है, उस कंपनी के ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, नेवर do it. तो ये गांठ बांध लीजिए। कुछ कंपनी का debt to equity ratio negative में होता है, इसका मतलब क्या है, आपने देखा होगा, आप देखेंगे कि कुछ कंपनी का debt to equity ratio negative में है। निगेटिव का मतलब वो गलत नहीं है, debt to equity ratio अगर निगेटिव है इसका मतलब क्या है, उस कंपनी के पास कैश ज़्यादा पड़ा हुआ है, कैश रिच कंपनी है। तो कैश रिच कंपनी भी ज़्यादा अच्छी नहीं होती, क्यों? क्योंकि वो अपने कैश को यूज़ नहीं कर पा रही हैं कंपनी की ग्रोथ में, कंपनी की अर्निंग में। तो negative debt to equity ratio भी मैं अच्छा नहीं मानता हूँ। आपको चाहिए वो कंपनी जो डेट टू इक्विटी रेशियो में बिल्कुल ज़ीरो हो, डेट बिल्कुल ज़ीरो हो और equity debt to equity ratio उसका ज़ीरो हो या फिर पॉइंट वन के आसपास चलेगा, ऐसी कंपनी में आपको इन्वेस्टमेंट करना है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है intrinsic value को फाइंड करने का। अभी इसी कॉन्सेप्ट से एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जुड़ा हुआ है, उसे कहते हैं लिक्विडिटी रेशियो। इसको कभी-कभी, अ, कहीं कहीं पे कुछ इसको, अ, you know, anal-, analyst इसको लिक्विडिटी रेशियो को करंट रेशियो भी बोलते हैं। तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एसेट्स वर्सेस लायबिलिटीज़। ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट है भाई इकोनॉमिक्स का कि कितने एसेट्स हैं आपके ऊपर, मतलब क्या आपके पास है, और लायबिलिटीज़ मतलब क्या आपको देना है। As a simple layman term में इसका मतलब ये है। तो अगर आपका एसेट्स ज़्यादा हैं और लायबिलिटी कम है तो ये होगी वैल्यू अब अबव वन, ठीक है, तो अच्छी चीज़ है। तो आपको वो कंपनी चाहिए जिनकी लिक्विडिटी रेशियो वन से ऊपर हो, मतलब एसेट ज़्यादा हो, मतलब मेरे पास माल ज़्यादा होना चाहिए, देने की लायबिलिटी कम होनी चाहिए, तो वो कंपनी पॉजिटिव है। अब बिलो वन है तो उसमें क्या है, आपके पास लायबिलिटी ज़्यादा है, आपके पास खर्चे ज़्यादा हैं और एसेट्स हैं कम, तो इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट तो बिल्कुल नहीं कर रहा है, करना है जिसका कि लिक्विडिटी रेशियो पुअर है और जिसका लिक्विडिटी रेशियो पॉइंट वन से नीचे है, तो वन से नीचे वाले point five, point seven five, इन कंपनीज में तो इन्वेस्टमेंट करना ही नहीं है, वो कंपनीज आपके पैरामीटर में होनी नहीं चाहिए। अब आता है भाई कि अगर कभी लिक्विडिटी रेशियो बहुत ज़्यादा है, एसेट्स बहुत ज़्यादा हो गए, लायबिलिटीज़ बिल्कुल कम है, अबव थ्री जा रहा है, इस कंपनी में भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। इसका मतलब क्या है कि एसेट्स ज़्यादा होने का मतलब उस कंपनी के पास कैश ज़्यादा पड़ा हुआ है और उस कैश को वो डिप्लॉय नहीं कर पा रहे हैं ग्रोथ में, इन्वेस्टमेंट करने में, अर्निंग में। तो ऐसी कंपनी का समझ लीजिए आप management is not functioning well, मतलब एसेट्स क्रिएट हो जा रहे हैं और लायबिलिटीज, लायबिलिटी और एसेट में बिल्कुल बैलेंस होना चाहिए। अगर एसेट्स भाग रहे हैं तो इसका मतलब है उस कंपनी में इन्वेस्टमेंट आपको नहीं करना है, वो कंपनी आपके कैश को अब सही से यूटिलाइज नहीं कर रही है ग्रोथ में। तो अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा सर फिर बेस्ट क्या है, क्या लिक्विडिटी रेशियो होना चाहिए? तो मेरा मानना यह है कि एसेट टू लायबिलिटी का बेस्ट रेशियो शुड बी 1.5, और अगर 1 से 1.5 है तो भी चलेगा। तो एसेट्स और लायबिलिटी का रेशियो अगर 1.5 है तो इसका मतलब क्या है, एसेट्स थोड़े से ज़्यादा है लायबिलिटी से, और मेरे हिसाब से ये बेस्ट कॉम्बिनेशन है अगर उसका लिक्विडिटी रेशियो 1.5 होता है तो। तो दोस्तों ये तो था पांचवा पॉइंट। अब आप बिल्कुल चीज़ें टॉप फाइव समझ गए हैं कि intrinsic value को कैसे निकालते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको एक चेक लिस्ट बनानी है। चेक लिस्ट में आपको वो प्राइस डालना है, पहली चीज़ जो उस प्राइस पे स्टॉक चल रहा है, और उसके आपको पैरामीटर्स निकाल करके डाल देने हैं, और आपको ये ट्रैक करना है कि कब किस प्राइस पे वो, जैसे प्राइस टू अर्निंग रेशियो है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो में वो स्टॉक मान लो अगर 80 पे चल रहा है, आपको चाहिए वो जो इंडस्ट्री की पी है 60, तो कितना कम होगा कि वो 60 पे आ जाए। तो दोस्तों ये थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी, अदरवाइज आप वेल्थ फर्स्ट के चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपको रेगुलर अपडेट मिलेंगे। मेंबरशिप लेते हैं दोस्तों तो आपको रेगुलर अपडेट मिलेंगे कि किस प्राइस पे आपको स्टॉक खरीदना है, आपको ये होमवर्क करने की जरूरत भी नहीं है। फिलहाल अगर आपको करना है तो एक चेकलिस्ट बनाइए, सारे पैरामीटर्स को नोट करिए और जो स्टॉक आपको लगता है इन पैरामीटर्स पे खरा उतर रहा है उसको तुरंत खरीद डालिए। और अगर आपको स्टॉक्स को ज़्यादा अगर अच्छे सीखना है तो of course you can become the member, आपको सारा होमवर्क करा हुआ मिलेगा। लेकिन मेरी एक गुजारिश ये है कि स्टॉक्स को ज़्यादा ओवर एनालाइज मत करिएगा, वरना आप एनालिसिस ही करते रहेंगे, कभी स्टॉक को ले नहीं पाएंगे। Over analysis leads to paralysis. तो ये बातों को ध्यान रखिएगा दोस्तों। मेरा मानना ये है अगर आप इन सब बातों को ध्यान रखेंगे तो you will never fall into a wrong trade. और दोस्तों अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Plus beginners guide to stock market बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो कल मैंने बनाया था। इस वीडियो को अगर आप देख लेंगे, अगर बिगिनर हैं तो भी जरूरी है, अगर आप पुराने इन्वेस्टर हैं दोस्तों तो भी इसमें मैंने कुछ वो बातें डिस्कस करी हैं जो कि हो सकता है आपको पता ना हो। तो नाम जरूर बिगिनर है, मेरी कोई भी चीज़ बिगिनर के लिए नहीं है, मास्टर्स के लिए होती है।
दोस्तों आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इनकेस अगर आपको समझ में आ गई तो please smash the like button, क्योंकि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, तो दोस्तों this really demotivates me. Thank you so much friends for watching, bye bye for now.